अस्सलाम वालेकुम आज हम अपने JUFI food में बनाने वाले हैं बहुत ही आसान और लजीज सी एक khichdi. आपने khichdi तो कई बार बनाई होंगी, तहारी भी बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से आप khichdi बनाना बहुत ही Tasty और मज़ेदार लगती है और बहुत ही आसान सी है, जो झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। जब कुछ समझ में ना आए और अच्छा खाने का मन करे तब बनाते हैं हम ये khichdi. तो चलिए तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने एक कुकर ले लिया और उसमें पचास से साठ ग्राम हम तेल डालेंगे सरसों का, अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप चाहे तो देसी घी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सरसों के तेल में बनाई है। और एक प्याज डाल देंगे हम मीडियम स्लाइस में और इसको अच्छे से फ्राई करने लगेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा, आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे हम इसमें, लेकिन थोड़ी सी प्याज को हम हल्का सी सौटे कर लेते हैं, उसके बाद हम हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। तो देखिए प्याज एक दो मिनट हो, एक मिनट हो चुका था, मैंने आधा चम्मच इसमें ज़ीरा ऐड कर दिया। इसको अच्छे से हम हिला लेंगे और उसके बाद प्याज को ब्राउन, लाइट ब्राउन होने तक अच्छे से हम फ्राई करेंगे। तो ज़्यादा हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ लाइट ब्राउन करना है। और उसके बाद एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देंगे पिसा हुआ। तो इसको अच्छे से एक या दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए मैं फटाफट से इसको भूनती हूँ, तो देखिए फटाफट से। और ये सारा काम हमें तेज़ गैस पे फटाफट से कर लेना, कम गैस नहीं करनी है, इसलिए तो इस khichdi को झटपट वाली khichdi बोलते हैं। तो देखिए तेज़ गैस पे इसको हम फटाफट से भून लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर और ज़्यादा कुछ मसाले नहीं जाएंगे और हमारी बेहतरीन सी khichdi बनकर तैयार हो जाएगी। आधा चम्मच ही मिर्ची पाउडर डालेंगे बस, और इसमें अभी हमें कोई मसाले नहीं ऐड करना और फटाफट से इसको हम मिला लेंगे अच्छे से। और अपने नमक डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच, देखिए मैं नमक ऐड कर रही हूँ, बाकी हम बाद में डालेंगे, फ़िलहाल हम इसमें आधा चम्मच नमक हम डाल रहे हैं। तो देखिए इसको फटाफट से एक दो मिनट के लिए अपने मसालों को भूनेंगे। ये सारा काम मैं तेज़ गैस पे कर रही हूँ। देखिए तेल अच्छे से छनक चुका है, एक मिनट बाद हमारा मसाला भी, मसाला ज़्यादा है ही नहीं तो फटाफट से भुन जाएगा। तो देखिए दो मैंने रफली चॉप टमाटर काट लिए, आधा कैप्सिकम है और थोड़ी सी प्याज, हरी वाली प्याज होती है ना वो एक दो जो उसकी डंडियाँ हैं वो हैं बस। तो हम सारी वेजिटेबल डाल देंगे। तो वेजिटेबल आप अपने हिसाब से सब्जियां डाल लें, आप इसमें बंद गोभी, फूल गोभी डाल सकते हैं। और मैंने इसमें मटर डाली है और दो हरी मिर्च ऐड किए हैं। तो आपको जो सब्ज़ी पसंद हो, यहाँ तक कि आप, आप सीताफल जो होता है ना, पम्पकिन जिसे कद्दू बोलते हैं, वो भी डाल सकते हैं, लौकी भी डाल सकते हैं। और मैंने इसमें एक कटोरी आलू डाले। आपको जो सब्ज़ी पसंद हो आपको वो सब्ज़ी डाल लें। अगर आपके पास पत्ता गोभी हो रहा है तो इसमें पत्ता गोभी भी डालना, उससे बहुत चिकनाहट आती है khichdi में। मेरे पास इस टाइम नहीं थी तो मैंने नहीं ऐड किया। आपको जो पसंद हो आप वो वेजिटेबल, बैंगन, आलू कुछ भी डाल सकते हैं। देखिए ये है हमारे चावल। तो देखिए मैंने मोटा चावल लिया, कोई बासमती राइस नहीं लेना, कुछ भी नहीं लेना, ना पक्का चावल लेना। आपको khichdi बनाने के लिए कच्चा चावल लेना और रेशो इतना होना चाहिए कि आप अगर एक कटोरी दाल ले रहे हैं तो एक कटोरी चावल लें। तो ये छिलके, मेरी छिलका उतरी हुई मूंग की दाल है। तो और ये मैंने मोटा वाला चावल लिया, आराम से किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पे मिल जाता है, कच्चा चावल है मोटा। तो आप ध्यान रखना, khichdi इसी से बहुत ही बेहतरीन लगती है क्योंकि इस चावल में होता है बहुत ज़्यादा स्टार्च, तो इससे हमारी khichdi एकदम बहुत ही गुई सी बनती है। तो देखिए मसाले के साथ हम जो है अपने जो चावल और दाल है उसको भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर हमारा जो है वो निकल कर आता है। तो देखिए एक मिनट हो चुके हैं, अब हम इसमें पानी डालते हैं। तो देखिए पानी की जो क्वांटिटी है ना वो बहुत ही हिसाब से डाली जाती है खिचड़ी में। तो देखिए एक कटोरी मेरी खिचड़ी है ना, ये जो मैंने पानी से, इसी से हम तीन या साढ़े तीन डाल दूँगी जैसी मुझे चाहिए कंसिस्टेंसी इसकी। मैं थोड़ी थिक खिचड़ी बनाती हूँ, अगर आपको थोड़ी सी पतली चाहिए तो आप एक कटोरी अगर दाल लेना तो आप चार कटोरी पानी डाल देना तो आपकी खिचड़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। हाँ अगर पानी निकलने का डर है तो आप कम गैस पे खिचड़ी बनाइए, मेरा बड़ा कुकर है इसलिए मेरी खिचड़ी जो है तेज़ गैस पे आराम से बन जाएगी बिना पानी निकले हुए। अगर आपकी खिचड़ी में पानी निकल रहा है तो आप एक जो प्रेशर है एक सीटी पे के लिए तेज़ गैस पे प्रेशर बना लें और 20 मिनट के लिए कम गैस कर दें और आपकी खिचड़ी बिल्कुल परफेक्ट उतरेगी। तो देखिए मैंने आधा चम्मच नमक और डाल दिया था, नमक थोड़ा सा कम था, आप डालते हैं इसमें एक चम्मच चाट मसाला, आप ये ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही खिचड़ी का जो टेस्ट है वो इन्हेंस हो जाता है, बहुत ही मज़े की खिचड़ी लगती है। और एकदम लास्ट में हमें टच देना चाट मसाले का। तो हमने एक चम्मच भरकर चाट मसाला डाल दिया और इसको चला लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला खुशबू के लिए, क्योंकि हमने और भी कोई साबुत मसाले गरम मसाले इसमें ऐड नहीं किए, तो सादा सी हमारी खिचड़ी और बहुत ही Tasty और लजीज ये खिचड़ी बनेगी। यूँ ही नहीं राजा महाराज को खिचड़ियाँ पसंद थी भाई, राजा राजा महाराजा को भी खिचड़ियाँ बहुत पसंद थी। अगर आप नहीं बनाते तो इस तरीके से मसाले वाली खिचड़ी बनाकर देखना, बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो देखिए मैं तो तीन सीटी तेज़ गैस पे लगा लेती हूँ, दो मिनट के लिए गैस कम करेंगे, उसके बाद प्रेशर खुद से रिलीज़ होने के बाद ही हम अपनी खिचड़ी को खोल कर देखेंगे। अगर आपकी कुकर में से मैं बार बार कह रही हूँ पानी निकल रहा है तो आप एक सीटी तेज़ गैस के बाद पंद्रह से बीस मिनट के लिए गैस कम पे पकाना, आपकी खिचड़ी एकदम परफेक्ट उतरेगी। तो देखिए मुझे तो इतनी थिक कंसिस्टेंसी चाहिए है खिचड़ी की, मुझे इतनी ही थिक अच्छी लगती है। अगर आपको पतली चाहिए तो मैंने आपको बता दिया, आप चार कटोरे पानी डालना है, एक कटोरे दाल और चावल का जो मिक्स था उसमें। तो देखिए फटाफट से हम अपनी खिचड़ी जो है बढ़िया से खुशबूदार से एकदम गोई सी हमारी खिचड़ी बनकर एकदम रेडी है। तो फटाफट से अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। आ, तो देख के एकदम पानी आ रहा है ना मुंह में, एकदम गोई सी खिचड़ी है, बहुत सिंपल और आसान, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा Tasty है। हम तारी तो बहुत बार बनाते हैं खिली खिली, लेकिन एक बार ये खिचड़ी को गुई सी बनाएंगे तो बहुत ही Tasty हमारी खिचड़ी लगेगी। मैं जो इतनी तारीफ़ कर रही हूँ ना इसकी, खाने में भी इतनी ही Tasty लगती है। आप इसे घी अचार पापड़ के साथ खाना बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो फटाफट से मैं देसी घी से इसे सर्व कर रही हूँ और अचार के साथ हम मज़े से खाएंगे। अगर आपको ये खिचड़ी पसंद आए तो आप में आप इस खिचड़ी को ज़रूर बनाना। मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। दुआ में याद रखना। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।